तो दोस्तों modeling में कब तक हम बेवकूफ़ बनते रहेंगे, चाहे एस्पायरिंग मेल फीमेल मॉडल हो, चाहे मॉडल्स के मम्मी पापा हो। आज मैं आपके सामने कुछ ऐसे स्क्रीनशॉट्स प्रेजेंट करने वाला हूं जो मेरे पास आते हैं और मुझे लगता है इनको देख के आपको भी समझ आ जाएगी कि किन चक्रों में नहीं पड़ना है, ताकि आपके अपने हार्ड अर्न मनी, आपके मम्मी पापा के पैसे, आपके खुद के पैसे बच जाएं। तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। हाय गाइस, वेलकम बैक। मैं हूं Praveen Bhatt. I am a celebrity fashion and advertising photographer based out of Delhi और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कुछ इंपॉर्टेंट सवाल जो मुझे लगता है कि लोग भेजते ही क्यों हैं कि मतलब इतना ज़्यादा आप बेवकूफ़ कैसे बन सकते हैं या ऐसे डाउट आपके माइंड में आ क्यों रहे हैं कि ये सब करने से आप या आपका बच्चा स्टार बन जाएगा। सबसे पहले ये देखो, ये जैकू ने मुझे भेजा है, sir please help me in this, I sent some photos of my children to casting agency का नाम हटा देते हैं in Mumbai. They first message me that the pictures are very good and I should bring them on Sunday. मतलब बच्चे की पिक्चर्स जो है एजेंसी वालों ने बोला बहुत ही बढ़िया है, उनको संडे को ले आओ और इनसे मिलवा दो। I went there, जैसे ही मैं वहां पहुंची इमीडिएटली द लेडी सेड कि बच्चा हमारा सिलेक्ट हो गया है और तीन साल का बच्चा है, एंड टोल्ड कि she will cast him for first cry. मतलब ना ऑडिशन ना कुछ, बच्चा देखते ही फर्स्ट क्राई के लिए सिलेक्ट हो गया। एंड भाई साहब his eyes are very eye catchy, बच्चे को भी पूरा दाना डाल दिया, साथ में मम्मी को भी। Then they told me immediately to pay thirty thousand rupees for making his photo shoot. Is it real sir? I am sure बहुत सारे पेरेंट्स को ऐसा लगता है कि भाई मेरा बच्चा, मेरा जिगर का टुकड़ा, बस ये अभी एजेंसी में ले गए और रातों रात इसको स्टार बना दे। लेकिन काश इतना इजी होता ये सब चीज़ें मिलना। और मतलब आप खुद अपना दिमाग यहाँ लगाएं, देखो यार सिंपल प्रोसेस है। आप एजेंसी में जाते हो, आज ऑडिशन पे जाते हो, आपका ऑडिशन लिया जाएगा और ऑडिशन के बाद आपको घर भेज दिया जाएगा। लेकिन जितने भी ये फ्रॉड लोग हैं आपको इमीडिएटली आते ही बोलेंगे आपका सिलेक्शन हो गया, या आपको बोलेंगे घर जाइए हम आपको अपडेट करेंगे, और जैसे ही आप घर जाएंगे आपको ये बैक टू बैक कॉल करने लग जाएंगे, सिलेक्शन हो गया जल्दी आ जाओ, सिलेक्शन हो गया जल्दी आ जाओ। और उसके रिटर्न में आपको बोलेंगे या तो रजिस्ट्रेशन के नाम पे पैसे दो, या बोलेंगे हमने आपके बच्चे का सिलेक्शन कर लिया है, लेकिन अब इसको ऐड दिलाने के लिए आपको हमारी कंपनी से पोर्टफोलियो शूट कराना पड़ेगा, क्योंकि ये ब्रांड को देना है और इसके लिए आपको तीस चालीस हजार रुपए देने पड़ेंगे। और यही हुआ इनके साथ। सो ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कोई भी प्रोसेस नहीं होता है। एजेंसी में जाना है, ऑडिशन देना है और घर आओ। कोई भी बंदा आपको गारंटी या शूट देने के नाम पे पैसे नहीं मांगेगा। तो जहां आप गए थे ये टोटली फ्रॉड है, इनसे बच के रहिएगा। सो अगला है हमारे जो भेजा है भावना व्यास ने, सर मेरे बेटे को फर्स्ट क्राई से ऑफर आया, इनको भी फर्स्ट क्राई से आया एंड उनमें किड्स के नए शूट हैं, बट स्लॉट बुक करने के लिए पाँच हज़ार मांग रहे हैं, एक ईयर की फ़ीस बोल रहे हैं और शूट पर बच्चों को छः से बारह हज़ार रुपये पे करेंगे, बारह शूट होंगे एक साल में। प्लीज़ बताइए जेन्युइन है या फ्रॉड है। अरे भाई पाँच हज़ार रुपये मांग रहे हैं और आपको बोल रहे हैं बारह हज़ार के हिसाब से बारह शूट होंगे, तो आप खुद दिमाग लगा लो कि अगर इतना आसान होता पाँच हज़ार रुपये दे के मैं बारह शूट साल के मिल जाएंगे तो क्या ही बात थी। तो हर गली के बच्चे को मिल रहा होता और हर गली के जो मम्मी पापा है ना, उनका लाल पीला जो आज फर्स्ट क्राई पता नहीं कितने बड़े बड़े ब्रांड्स का मॉडल बना होता। तो आप ये गलत जगह गए हैं भावना, और ये आपके साथ डेफिनेटली बहुत ही बड़ा फ्रॉड है। अगर आपने पैसे दे दिए, I really feel bad for you, but अगर आपने नहीं दिए हैं बहुत बढ़िया, और देना भी मत। अगले सवाल पे जाने से पहले मेरे बहुत सारे दोस्त जो डीएम करते रहते हैं मुझे इंस्टाग्राम पे कि मेरे साथ अपना पोर्टफोलियो शूट कराना चाहते हैं, ये जो स्क्रीन पे नंबर आ रहा है यहाँ पे आप व्हाट्सएप मैसेज या कॉल करके अपना पोर्टफोलियो शूट हमारे साथ बुक करा सकते हैं। जीएनजी modeling agency का यूट्यूब चैनल लाइव हो गया, जहाँ पे बहुत सारे बीटीएस, बहुत सारे वीडियोस modeling एक्टिंग रिलेटेड आपको मिलेंगे। ये चैनल है और इसका जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे भी डाल रहा हूँ, आप ज़रूर जाके चैनल सब्सक्राइब करिएगा। अगला सवाल है दोस्तों, मैंने ई कॉमर्स के लिए दो तीन बार पे किया है एक हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन के लिए और अभी तक कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। आज की दुनिया में कितना फ्रॉड हो गया। भाई फ्रॉड हुआ नहीं है, फ्रॉड कहना नहीं चाहिए। आप जैसे लोगों को ढूंढ रहे हैं, आप जैसे बेवकूफ़ लोगों को ढूंढ रहे हैं। Sorry if I am using this word, but मतलब मैं पिछले सात आठ साल से वीडियोस बना रहा हूँ और बार बार आप सभी लोगों को बोलता हूँ कि modeling पैसे देने से नहीं होता है। बुरा ये लगता है कि जब हम मैं किसी को मिलता हूँ और बोलता हूँ और वो मुझे बोलते हैं सर हम आपके फ़ैन हैं, हम आपको फॉलो कर रहे हैं, लेकिन कल किसी को पैसे दे आए तो भाई फ़ैन हो, मुझे प्यार करते हो, मेरे वीडियोज़ देखते हो, उसके बाद भी पैसे दे के आ रहे हो, दिस इज़ एब्सोल्युटली लाइक क्या ही बोलूँ। सो रजिस्ट्रेशन फ़ीस कुछ नहीं होती भाई, ये सारी मिथ है, सब ये धोखेबाजी है जो ये जितने कोऑर्डिनेटर हैं, ये फ्रॉड लोग हैं आप लोगों के साथ कर रहे हैं। आखिरी सवाल दोस्तों, hey sir please reply. Sir एक एजेंसी ने मेरे से एक हज़ार बीस रुपये मांगे हैं बुकिंग के लिए, स्लॉट बुकिंग के लिए, और प्रोडक्शन परचेज के पैसे मांग रहे हैं, तो ये फेक है और बदले में फोर्टी थ्री थाउजेंड देंगे। भाई मेरा भी नंबर दे दो, यहाँ पे शिवा भी है मेरे साथ, मेरा असिस्टेंट, इसका भी नंबर दे दो। हज़ार रुपये क्या, हम दो दो हज़ार रुपये भेज देंगे, हमको रिटर्न में फोर्टी थ्री थाउजेंड दिला दो। मतलब क्या शिवा, सही बात है यार, हज़ार रुपये दे के फोर्टी थ्री थाउजेंड मतलब, और आपको ये सवाल मेरे से पूछना पड़ रहा है कि भाई क्या है कि बैंक है, कोई लोन की कोई गारंटी है, कोई सोना मिल रहा है, सो क्या क्या ही चल रहा है ये। सो आ, क्या ही बोलूँ, आई थिंक ये तीन पहले क्वेश्चन से आपको समझ आ गया होगा, सारे झूठ है। ये जितने भी लोग रजिस्ट्रेशन का धंधा जो है ना बंद कराओ गाइज। एंड प्लीज आप सभी लोगों से ये एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों के साथ ऐसा हुआ है तो नीचे कमेंट सेक्शन में प्लीज लिखा करो, लिखो किस एजेंसी के साथ किसने आपके साथ फ्रॉड किया है, ताकि बाकी के पेरेंट्स, बाकी के जो बच्चे हैं, नए लड़के लड़कियां modeling के लिए जो जा रहे हैं, उनको तो कहीं ना कहीं आप बचाओ। तुम्हारे साथ धोखा हुआ है किसी दूसरे के तो जेब कटने से बचाओ और अवेयरनेस फैलाओ, और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो मेरे चैनल को, वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, ताकि हम ये चीज़ ज़्यादातर पहुंचा सके और ये फ्रॉडबाजी से बच सके। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। कैसा लगा नीचे लाइक कमेंट करके बताना, और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Bye bye.